किसान भाइयों, आज की वीडियो में आपको बताएंगे यदि आप मूंगफली की खेती कर रहे हैं तो उपज बढ़ाने के लिए स्पेशल आपको plant groth reguletar का कब स्प्रे करना चाहिए, क्या बेनिफिट हैं और एक्चुअली पर सबसे इम्पोर्टेंट बात होती है कि plant groth reguletar को हमको कब और किस स्टेज पर, किस अवस्था पर स्प्रे करना चाहिए जिससे हमें अच्छे रिजल्ट मिले, कौन सी सावधानी रखना चाहिए, एक एकड़ पर कितनी पानी की क्वांटिटी लेना है, सब कुछ आपको इस वीडियो पर मिलने वाला है। यदि आप भी चाहते हैं कि हमारी मूंगफली लास्ट ईयर से इस ईयर काफ़ी अच्छा उपज हो, उत्पादन हो, जो मूंगफली का साइज़ है बढ़ जाए और अधिक उपज के लिए स्पेशल जड़ों का अधिक निर्माण हो, अधिक मात्रा पर जो मूंगफली है उसका उपज लेने के लिए, उत्पादन लेने के लिए आप स्प्रे कर सकते हैं Synzenta कंपनी का cultar plant groth reguletar, या फिर कुछ यूँ समझ लीजिए पैक्लोबुट्राजोल जो तेईस परसेंट आता है एस फॉर्म में, इसको आप स्प्रे कर सकते हैं। यह एक सिस्टमिक plant groth reguletar है। तो आइए जानते हैं कुछ विस्तार से। जैसे आपकी मूंगफली की फसल 75 से 80 दिन की होती है, ध्यान रखना है, लगभग यूँ समझ लीजिए कि 70 से 75 दिन के बीच में आप 70-75 दिन की जब आपकी मूंगफली की फसल होती है तब आप Synzenta कंपनी की cultar को या फिर पैक्लोबुट्राजोल तेईस परसेंट एस सी को आप एक एकड़ पर लगभग 80 एम एल स्प्रे करना है, 100 एम एल आपको स्प्रे नहीं करना है। 70 से 80 एम एल आपको एक एकड़ पर 150 से 200 लीटर पानी पर स्प्रे कर देना है। लेकिन ध्यान रखना है यह एक plant groth reguletar है, तो ध्यान रखना है मूंगफली की फसल पर Synzenta कंपनी की cultar आती है। कम से कम तो ये मान लीजिए सौ बात की एक बात कि कम से कम आपकी फसल 60 दिन की होनी चाहिए, तो आप plant groth reguletar का स्प्रे कर सकते हैं। एक एकड़ पर 70 से 80 एम एल आपको 150 से 200 लीटर पानी में स्प्रे करना चाहिए। और एक बात जो आपको सावधानी रखनी है, सबसे बड़ी सावधानी ये है कि जब भी आप पैक्लोबुट्राजोल या फिर Synzenta कंपनी की cultar को अपनी फसल पर स्प्रे कर रहे हैं तो या तो बरसात का अगर मौसम चल रहा है तो आप क्या करें कि मतलब जैसी बरसात होती तुरंत आप स्प्रे कर दीजिए, यानी पर्याप्त मात्रा में नमी होना बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही आवश्यक है, बहुत ही अनिवार्य है। मैं एक बार और रिपीट कर रहा हूँ, पैक्लोबुट्राजोल को जब भी आप स्प्रे करें तो नमी नहीं बल्कि पर्याप्त मात्रा में नमी होना चाहिए, जड़ों के पास गीला होना चाहिए, तब आप पत्तों पर छिड़काव करें, बढ़िया आप रिजल्ट पाएं। जड़ों को मजबूत करता है और जड़ों की संख्या को बढ़ाता है और मूंगफली की फसल पर काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखे गए हैं, काफ़ी उपज उत्पादन को बढ़ाता है। तो Synzenta कंपनी की cultar को आप स्प्रे कर सकते हैं। तो इसका जो प्राइस पचास एम एल का प्राइस तीन सौ तीस रुपये के समथिंग आता है। I hope यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो यदि आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक धन्यवाद।